हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है saralbhasha चैनल पर। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग मूवी के बारे में। जब भी हम बात करते हैं किसी बड़ी ब्लॉकबस्टर मूवी की, जब भी एक ऐसी मूवी के बारे में हम सोचते हैं जिसने एक्शन मूवीज़ की नींव रखी भारत में, समझिए, जिसने ट्रेंड सेट किया एक्शन मूवीज़ के लिए, एक ही मूवी हमारे माइंड में आती है और वो है शोले। 1975 में रिलीज़ हुई ये एक बहुत ही बड़ी मूवी जिसका नाम था शोले। आज मैं आपको कुछ interesting facts Sholay से रिलेटेड बताने वाला हूँ। आप जानते हैं कि जावेद अख्तर और सलीम ने, सलीम खान ने मिलकर इस मूवी को लिखा था और उनकी जोड़ी को कहते थे सलीम जावेद। सलीम जावेद ने बहुत ही ध्यान से ये मूवी की स्क्रिप्ट लिखी थी और इस मूवी के डायरेक्टर जो हैं वो वर्ल्ड फेमस ramesh sippy जी थे। जब ramesh sippy जी को उन्होंने पूरी स्क्रिप्ट सुनाई तब उन्होंने डिसाइड किया था कि एक बेंगलोर, अब बेंगलुरु बोलते हैं, तो बेंगलोर के या बेंगलुरु के एक गांव में उसकी शूटिंग करेंगे, उसके पास बसे एक गांव में। तो शोले की शूटिंग फ्रेंड्स बेंगलुरु के एक गांव में हुई। लगता ऐसा है कि उत्तर प्रदेश की कोई जगह होगी, पर पूरी शूटिंग जो है वो बेंगलोर के आसपास ही हुई थी, बेंगलुरु के आसपास। है ना सरप्राइजिंग बात, आपको पता नहीं था ना? ओके। दूसरी बात यह है कि स्क्रिप्ट पूरी जो है सलीम जावेद ने लिख दी थी और उसमें चेंज की कोई भी गुंजाइश नहीं थी। ये एक ऐसी मूवी है कि सारे रोल्स उन्होंने एक एक करके सारे एक्टर्स को समझा दिया था। वो एक ऐसा वक्त था कि जब स्क्रिप्ट पे इतना ध्यान नहीं दिया जाता था। इससे पहले लोग क्या है कि स्क्रिप्ट बनाते ही नहीं थे। जैसे ऋषिकेश मुखर्जी हैं, बासु भट्टाचार्य हैं, ऐसे बहुत सारे डायरेक्टर्स रहे हैं जो on the set, on the spot he script बना लेते थे। लेकिन ऐसा सलीम जावेद ने इस मूवी में बिल्कुल नहीं किया। उन्होंने पहले से स्क्रिप्ट बना रखी थी। एक एक कैरेक्टर जो है, जय, वीरू, गब्बर, बसंती, ठाकुर, सारे कैरेक्टर्स उन्होंने ध्यान से लिखे थे और सारे एक्टर्स को उन्होंने बता दिया था कि क्या-क्या रोल करना है और कैसे करना है। तो ये एक नया, अ, नई चीज़ देखने में आई थी, एक नया आयाम बनाया इस मूवी ने कि स्क्रिप्ट राइटिंग बहुत सीरियसली लिखे, अ, लिए जाने लगी। इसके बाद से लोग स्क्रिप्ट राइटिंग को बहुत सीरियसली लेने लगे शोले फिल्म के बाद। तो ये फिल्म भी, इस फिल्म ने एक नई, नया ट्रेंड स्टार्ट किया स्क्रिप्ट राइटिंग का।
और मैं आपको बताऊं इसका इंटरेस्टिंग फैक्ट कि धर्म जी यानी Dharmendra के कहने पर एक सीन इसमें ऐड किया गया था जो पहले नहीं था। तो आप गैस करना चाहेंगे क्या? चलिए, आप गैस नहीं कर पा रहे हैं तो मैं आपको बता दूं कि वो ये सीन था कि जो टंकी पे चढ़ जाते हैं और कहते हैं कि सुसाइड सुसाइड, चक्की पीसिंग पीसिंग, ऐसा कुछ सीन था। मौसी को बोलते हैं कि मेरी शादी कराओ नहीं तो मैं कूद जाऊंगा, शराब पी के चढ़ जाते हैं। ये सीन Dharmendra ने सजेस्ट किया था सलीम जावेद को, और सलीम जावेद ने उनका मान रखते हुए ये सीन को इंक्लूड किया था और वो सीन जो है बहुत सुपरहिट हुआ था, फिल्म के लिए बहुत इंपॉर्टेंट साबित हुआ था। आज भी लोग धर्म जी का वो डायलॉग हमेशा याद करते हैं, है ना। तो ये भी फैक्ट एक इंटरेस्टिंग है शोले के बारे में। और एक और बात बताऊं जो अमिताभ जी ने अपने इंटरव्यू में बताया था, जो शूटिंग में जा रहे शूटिंग पे जा रहे थे बेंगलोर से वो गांव की तरफ, उस समय क्या है, Amitabh bacchan इतने बड़े स्टार नहीं थे, Dharmendra जी का जलवा था। Dharmendra जी के बहुत ही ज़्यादा फॉलोअर्स थे। Dharmendra was a bigger star than Amitabh. Amitabh का करियर तो जब शुरू हो रहा था, जब जंजीर आई थी उसके बाद शोले आ रही थी, इतनी ज़्यादा उनकी पब्लिसिटी नहीं हुई थी, लोग उन्हें पहचानते भी नहीं थे। लेकिन Dharmendra जी एक मंझे हुए कलाकार थे उस वक्त, उनकी फ़ैन फॉलोइंग बहुत ज़्यादा थी पूरे भारत में। तो हुआ यूँ कि जब वो जा रहे थे बेंगलोर से उस गांव की तरफ, तब एक अजीब सी घटना हुई और उसको धर्म जी ने कैसे सॉल्व किया। Amitabh bacchan बहुत घबरा गए थे उस वक्त, उनकी कार ख़राब हो गई। जब उनकी कार ख़राब हो गई तो वो उतरे कार से नीचे, तो हज़ारों की भीड़ ने Dharmendra जी को घेर लिया। और Amitabh bacchan ने पहली बार ऐसा स्टारडम देखा था किसी का, वो घबरा गए थे। तो उन्होंने Dharmendra से बोला कि हम कैसे बचेंगे। Dharmendra ने कहा घबराने की ज़रूरत नहीं है। Dharmendra Amitabh bacchan जी का हाथ पकड़कर उनको आगे ले गए और एक ऑटो पकड़ा और अपने सेट पे पहुंचे थे। ये Amitabh bacchan ने अपने इंटरव्यू में बताया था। तो है ना ये इंटरेस्टिंग फैक्ट शोले के बारे में। ओके फ्रेंड्स, तो अगर आपको आ, मैंने शोले की याद दिला दी तो आप तो आजकल ये सब मूवीज़ देख रहे हैं, देख ही रहे हैं आजकल अलग अलग प्लेटफॉर्म्स पर, जिसमें वायलेंस ज़्यादा है, सेक्स वगैरह ज़्यादा है, लेकिन ज़रूर आप देखें शोले मूवी एक बार, एक बार फिर से देखें, बहुत आनंद आएगा आपको। रियली फैमिली के साथ देखिए Sholay movie, it's a very nice movie. आज की जनरेशन के बहुत लोगों ने देखी नहीं भी, देखी नहीं है मूवी। उसका एक एक पार्ट बहुत अच्छा है, कॉमेडी भी है, Asrani की कॉमेडी देखें, और हम अंग्रेज़ों के ज़माने के जेलर हैं, या धर्म जी और Amitabh bacchan के बीच में दोस्ती का जो एक केमिस्ट्री लगाई है, या बसंती तेरा तुम्हारा नाम क्या है बसंती, ऐसा कुछ डायलॉग है। और जो किस तरीके से वो मौसी को समझाते हैं Amitabh bacchan, Dharmendra के सारे गुण बताते हैं, मतलब अवगुण बताते हैं एक तरीके से। ऐसे बहुत वो जो एक शॉट था जब वो गब्बर वो अपने लोगों को मार देता है, कितने आदमी थे और वो जो सीन था, अब गोली खाओ, ऐसे सीन्स बार-बार हमें देखने की इच्छा होती है। तो ज़रूर आप देखिएगा फ्रेंड्स ये मूवी आज। अच्छा, और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो इससे मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलता हूँ किसी और फिल्म के कहानी के साथ, किसी और आइडिया के साथ, किसी और दिन। तब तक के लिए bye friends, take care friends.